Hello students, welcome to World Academy. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस समय हम लोग कला एवं संस्कृत पढ़ रहे हैं, जिसमें 80 क्वेश्चन हो गए हैं और 80 के बाद के क्वेश्चन अब कराएंगे, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा और जो एक्स्ट्रा पॉइंट बताते हैं उसको भी ध्यान से सुनिए, ठीक है। तो 80 तक हो गए थे, 80 के बाद 81 नंबर पे आते हैं। तो आंसर बताइए 81 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा। थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि क्लियर दिखे, ठीक है। लो बताइए 81 नंबर क्वेश्चन का क्या आंसर है। उज्जैन में अगला कुंभ किस वर्ष आयोजित किया जाएगा, बताइए। बोलिए क्या आंसर होगा। तो देखो यहाँ पे कुंभ मेला की बात करें तो एक होता है अर्ध कुंभ, एक होता है महाकुंभ, ठीक है। तो अर्ध कुंभ जो होता है छः साल बाद लगता है और महाकुंभ जो होता है वो बारह साल बाद लगता है, ठीक है। तो बारह जोड़ देंगे इसमें, कुंभ मेला की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे बारह जोड़ेंगे, दो हज़ार सोलह में हुआ था उज्जैन में, अब बारह साल बाद होगा तो यानी कब होगा, दो हज़ार अट्ठाईस में, ठीक है। दो हज़ार सोलह में हुआ था उज्जैन में, अब दो हज़ार अट्ठाईस में होगा। क्लियर है, ठीक। आगे नृत्य शैली चेडी, क्या बोलेंगे इसको, चेडी की उत्पत्ति किस राज्य में हुई है, बताइए। जिसको हम क्या बोलते हैं, छरही बोलते हैं। क्या बोलते हैं, छरही बोलते हैं। यहाँ पे इन्होंने चेडी लिख दिया है, कहीं कहीं पे छरही लिखा होता है, ठीक है। हालांकि इंग्लिश में देखोगे तो छरही लिखा हुआ है, तो इसको छरही भी बोला जाता है। तो नृत्य शैली जो चेडी यानी छरही जो है वो किस राज्य से उत्पत्ति हुई है, तो बताइए। तो इसका आंसर लगाओगे हिमाचल प्रदेश से। कहाँ से, हिमाचल प्रदेश से। मामल्लपुरम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। मामल्लपुरम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, तो इसका आंसर बताओगे तमिलनाडु में मनाया जाता है। इनमें से किसे प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर की स्थापना का श्रेय दिया जाता है? ये कई बार क्वेश्चन आया, एसएससी में भी ये पूछा गया था कि सूर्य मंदिर का निर्माण किसने कराया। तो बहुत अच्छे से याद रखना किसने कराया है, राजा नरसिंह देव प्रथम। किसने कराया है, राजा नरसिंह देव प्रथम, ठीक है। सूर्य थे, समझ रहे हो, सूर्य हैं देवता तो क्या है, वो महान देवता हैं, तो जाहिर सी बात महान ही इंसान होगा। नर और सिंह, नरसिंह तो अवतार भी है भगवान विष्णु का, तो ये तो महान होंगे ही वैसे भी। तो नरसिंह जो थे उन्होंने ही क्या कराया था, कोणार्क सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था। नरसिंह देव प्रथम तो होंगे ही, जो पहला प्रथम होगा वही तो सूर्य मंदिर का निर्माण कराएगा, समझ रहे हो। कक्षा में जो प्रथम आता है क्या होता है, वो उच्च होता है ना, समझ रहे हो? तो जो प्रथम है वही सूर्य मंदिर का निर्माण करा सकता है। तो नरसिंह देव प्रथम, और देवता होना जरूरी है उसका, तभी तो सूर्य मंदिर का निर्माण कराएगा। तो नरसिंह यानी पावरफुल हो गया, देवता भी बन गया और प्रथम भी हो गया। क्लियर है? नरसिंह देव प्रथम याद रहेगा, ठीक। और इसको याद कर लेना क्योंकि रिपीट होता है क्वेश्चन ये वाला, ठीक है। आगे चौरासी नंबर के बाद पचासी नंबर बताइए क्या आंसर होगा इसका, बोलिए। तो इसका आंसर क्या बताओगे? निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार फसलों की कटाई से संबंधित है? तो गुरु पूर्णिमा, ईस्टर, ईद उल ईद उल फितर, ये सब तो फसल की कटाई से नहीं है। लेकिन पोंगल जो है ये कहाँ से है? तो ये तमिलनाडु का त्यौहार है जो कि फसल कटाई के लिए मनाया जाता है, ठीक है। <clears throat> इसके बारे में क्या याद रखना है? तो जो पोंगल है फसलों की कटाई से संबंधित है, ये तो याद रहेगा। और ये सूर्य देवता को समर्पित है। किसको समर्पित है? सूर्य देवता को समर्पित है। और याद रखना, जब यहाँ जब पोंगल होता है तब हमारे यहाँ क्या होता है उत्तर भारत में? तो उत्तर भारत में होता है मकर संक्रांति। क्या होता है? मकर संक्रांति होता है। तो यहाँ पे मकर संक्रांति होता है। और यही इसी दिन जो उधर साइड में दक्षिण भारत की बात करेंगे तो वहाँ क्या होता है? तमिलनाडु। याद रखना, पोंगल जो है तमिलनाडु का है। तो दक्षिण भारत में जो होता है तमिलनाडु, वहाँ पे पोंगल मनाया जाता है। क्लियर हुआ? ठीक। मकर संक्रांति पोंगल एक ही चीज़ है, बस यहाँ पे मकर संक्रांति हो रही है और वहाँ पे पोंगल हो रहा है। क्लियर है? ठीक। आगे और एक बात और याद रखना, पोंगल जो शब्द है ये तमिल साहित्य से लिया गया है, जिसका अर्थ एक बार पूछा गया था पोंगल का अर्थ, तो ये भी याद रखना। पोंगल का जो अर्थ होता है उबालना। क्या अर्थ है? पोंगल का अर्थ होता है उबालना। इसको ईयरफोन लगा के सुना करिए, ठीक है, या हेडफोन लगा के सुनिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन, और सुनोगे जितनी ध्यान से सुनोगे कंसंट्रेशन से, उतना ही दिमाग में बैठेगा, क्योंकि सुनी हुई चीज़ और देखी हुई चीज़ ज़्यादा याद रहती है, ठीक है। और क्या, ये चीज़ ध्यान रखना है और रिपीट करते रहना है, जो हम बोलें उसको रिपीट किया करो, ठीक है। और इस वीडियो को एक बार नहीं, कम से कम चार पाँच बार देखो, गारंटी मेरी है ज़िंदगी में नहीं भूलोगे तुम। पांच बार अगर तुम ये इस वीडियो को ध्यान से देख ले गए तो इसमें के कोई क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में आ जाए, पाँच छः सालों में कभी भी एग्जाम होगा अगर, हंड्रेड परसेंट होगा। पहली बात तो एग्जाम तो रेलवे का आने ही वाला है, तो इसीलिए अच्छे से पढ़ते रहो और एक एक वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब, लाइक कमेंट तो ज़रूर किया करो, क्योंकि जानते हो लाइक सब्सक्राइब होंगे तभी तो हम वीडियो अपलोड करते रहेंगे, हमें भी अच्छा लगेगा कि अपलोड हो रहे हैं, लोग देख रहे हैं, समझ रहे हो। तो लाइक तो बहुत ज़रूरी है, सब्सक्राइब तो बहुत ही ज़रूरी हो गया है, और कमेंट तो करना ही करना है, और बेल आइकन पे क्लिक कर देना। चार काम तुम्हें डेली करने के, देखो सब्सक्राइब तो एक ही बार करना, बेल आइकन पे और जो ऑल ऑप्शन होता है उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन पे क्लिक कर दो, और लाइक कमेंट डेली किया करो, ठीक है, मोटिवेशन मिलता है इससे। ओके, आगे एट्टी सिक्स नंबर बताइए, छियासी नंबर, क्या आंसर होगा इसका? निम्नलिखित में से कौन सा यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल नहीं है? बताइए क्या आंसर होगा इसका।
तो इसका आंसर लगाओगे तो देखो लाल किला विश्व धरोहर यूनेस्को में आता है, ताजमहल भी आता है, एलिफेंटा की गुफाएं भी आती हैं। तो चार मीनार नहीं है, चार मीनार जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर में शामिल नहीं है। और एक चीज़ और याद रखना, चार मीनार कहाँ पे है? तो हैदराबाद में, हैदराबाद में है। चार मीनार कहाँ है? हैदराबाद में है, ये बात याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद अगला सतासी नंबर बताइए, क्या आंसर होगा सतासी नंबर का? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? क्या आंसर बताएंगे इसका, बताइए। तो इसका आंसर लगाओगे नई दिल्ली। क्या लगाओगे बोलो, इसका आंसर क्या होगा? नई दिल्ली होगा। इसके बाद संगीत नृत्य एवं नाटक की राष्ट्रीय अकादमी, संगीत नाटक अकादमी भारत गणराज्य द्वारा स्थापित पहली राष्ट्रीय कला अकादमी है। यह अकादमी, अकादमी बोलो या अकेडमी बोलो, इंग्लिश में तो अकेडमी ही बोलोगे और हिंदी में अकादमी बोला जा रहा है, ठीक है। यह अकादमी कहाँ स्थित है बताइए। तो इसका भी आंसर क्या लगाओगे? नई दिल्ली लगाओगे, ठीक है। इसका भी आंसर क्या होगा? नई दिल्ली होगा। जवाहरलाल नेहरू ने किस वर्ष में नई दिल्ली में, जवाहरलाल नेहरू ने किस वर्ष में नई दिल्ली में राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला रखी? क्या आंसर इसका होगा? तो इसका आंसर लगाओगे 1955। क्या लगाओगे? 1955, ठीक है। तो जवाहरलाल नेहरू ने किस वर्ष नई दिल्ली में राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला रखी? तो 1955 में रखी। पाइका नृत्य इनमें से किस भारतीय राज्य से संबंधित है? पाइका बताइए। तो जो पाइका नृत्य है वो मार्शल आर्ट नृत्य है। कैसा है? मार्शल आर्ट नृत्य है जो उड़ीसा के मयूरभंज के आदिवासी क्षेत्र में किया जाता है। तो याद रखना उड़ीसा में ये किया जाता है, मयूरभंज जगह है, आदिवासी है, ठीक है। मयूरभंज जगह जो बनी हुई है वहाँ के जो आदिवासी वो लोग करते हैं इसको, ठीक है। मयूरभंज लिख देता हूँ मैं, ठीक है, मयूरभंज। तो ये उड़ीसा के मयूरभंज के जो आदिवासी हैं वो लोग इस नृत्य को करते हैं, ठीक है। पाइका को याद रखना, कई बार पूछा भी गया है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो 19 नंबर का आंसर क्या बताओगे? तो इसका आंसर हो गया उड़ीसा। आगे उस इंजीनियर का नाम बताइए जो हम्पी के खंडहरों को दुनिया के समक्ष लाया था, कौन था वो बताइए। तो इसका नाम याद रख लो, कर्नल कॉलिन मैकेंजी। क्या नाम याद रखोगे? Colonel Colin Mackenzie.
कर्नल कॉलिन मैकेंजी। इसको रट लो, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है ये, कर्नल कॉलिन मैकेंजी, क्योंकि नाम इसका थोड़ा अजीब है इसलिए बच्चे याद नहीं कर पाते हैं, कई बार रटोगे याद हो जाएगा। कर्नल, बोलो कर्नल कॉलिन मैकेंजी, क्लियर। इसके बाद नीचे चार युग्म दिए गए हैं जिनमें से प्रत्येक एक राज्य और एक लोक नृत्य को निरूपित, लोक नृत्य नहीं होगा, लोक होगा, लोक नृत्य को निरूपित करता है। राज्य और लोक नृत्य के इनमें से कौन सा युग्म गलत है? गलत वाला बताना है, बताइए क्या आंसर होगा। तो असम का बिहू सही है, असम का बिहू सही होगा, और गुजरात का गरबा ये भी सही है, उत्तराखंड का तपाली, तो तपाली सही नहीं है, तो यही ऑप्शन हम टिक करेंगे। छत्तीसगढ़ का क्या होता है? डगला होता है। तो उत्तराखंड में कौन कौन से जो नृत्य हैं जो होते हैं तो याद कर लो। एक होता है छोलिया, नाम याद करो, उत्तराखंड के नृत्य हैं ये सब याद कर लेना, भूलना नहीं है। उत्तराखंड में कौन कौन होता है? छोलिया एक नृत्य होता है, इस तरीके से लाइन थोड़ा ऊपर हो गई, छोलिया समझ गए होगे, तो छोलिया हो गया। और क्या याद रखना है? एक और नृत्य याद रखना है जो सबसे ज्यादा पूछा जाता है, झोरा, ठीक है, झोरा, झोरा उत्तर प्रदेश में भी होता है, ठीक है, इसके बारे में याद रखना। छपेली एक नृत्य है, ठीक है, झोला, झोली, छोलिया, झोरा, छपेली, ये तीनों नृत्य याद रखो, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। और जो तीन है ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर याद करना चाहो तो उसको भी याद कर लो, हो सकता पूछ लिया जाए। एक होता है जागर, ठीक है, एक होता है जागर, एक होता है लंगवीर, एक होता है लंगवीर, लंगवीर, ठीक है, जागर, लंगवीर। एक और याद रखना जिसका नाम है चंचेरी। तो ये छत्तीसगढ़ के नृत्य हो गए। कौन कौन? छोलिया, झोरा, छपेली, जागर, लंगवीर और चंचेरी, ठीक है, याद रखना रहेगा। छह नृत्य याद रखना उत्तराखंड के हैं। इनमें से कोई नृत्य अगर आ जाए, पूछा जाए कहाँ होता है ये नृत्य, तो बता देना उत्तराखंड में होता है, ठीक है। मान लो कोई पूछे जागर नृत्य कहाँ होता है, तो उत्तराखंड में होता है। क्लियर, याद रहेगा, ठीक। बानवे क्वेश्चन हो चुके हैं, अब आते हैं सीधे हम तिरानवे पे। बताइए तिरानवे का आंसर बताइए क्या होगा इसका। पुडुचेरी का लोक नृत्य क्या है, बताइए। पुडुचेरी का लोक नृत्य क्या है, तो इसका आंसर बताओगे गराडी। गराडी जो है पुडुचेरी का नृत्य है। और इसके बारे में क्या याद रखना है कि जो गराडी है <clears throat> तो ये पुडुचेरी का एक औपचारिक लोक नृत्य है। कैसा है? औपचारिक है। पुरुष इस नृत्य को बंदर के समान मुद्राएं करते हुए करते हैं। बंदर के समान मुद्रा करेंगे, मतलब उसका एक्टिंग करेंगे बंदर की जैसी, और इसमें नृत्य करते हैं, ठीक है, पुरुष करते हैं, याद रखना।
और यह नृत्य जो होता है त्योहारों पे ही किया जाता है। और एक बार और या, याद रखना, यह जो होता है नृत्य, टाइम देखो इसका कितना है, पाँच घंटे से आठ घंटे तक की जा, किया जाता है। कभी कभी ये पाँच घंटे तक चलता है, कभी कभी ये आठ घंटे तक नृत्य चलता है। तो कितना कठिन है ना नृत्य आठ घंटे तक करना, बहुत बड़ी बात है। आगे तो गराडी नृत्य कहाँ है? पुडुचेरी, याद रहेगा। ठीक। भारत के किस राज्य में कार्ला नाम संरक्षित बौद्ध गुफाएं मौजूद हैं? बताइए। कार्ला नाम, तो इसका आंसर क्या बताओगे? ये पिछले वीडियो में हमने कराया है, तो ध्यान से देखिएगा, उसमें ये क्वेश्चन आया था, कार्ला रिपीट हुआ है, ठीक है। महाराष्ट्र, कार्ला महाराष्ट्र। प्रसिद्ध संगई महोत्सव, बताइए क्या आंसर होगा? पूर्वोत्तर भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाने वाला एक वार्षिक सांस्कृतिक उत्सव है? संगई महोत्सव कहाँ का है बताइए? तो इसका आंसर बताओगे मणिपुर का है। कहाँ का है? मणिपुर का। यूनेस्को विश्व विरासत स्थल कंदरिया महादेव मंदिर खजुराहो टिक लगा हुआ है। और ये खजुराहो पड़ता कहाँ है? तो याद रखना महा सॉरी मध्य प्रदेश में पड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। खजुराहो कहाँ पड़ता है? मध्य प्रदेश में। आगे, ठीक है, याद रहेगा। तो यूनेस्को का जो महादेव कंदरिया मंदिर है वो खजुराहो मध्य प्रदेश में है। इनमें से किस पर्यटन सर्किट, अच्छा हाँ तुम लोग सोच रहे होगे इसमें टिक कैसे पहले से लगा हुआ है। दरअसल मैंने एक शॉर्ट बनाया हुआ है, चाहे तो तुम दे, देख सकते हो। तो उसमें मैंने ये क्वेश्चन लिया था शॉर्ट में, ठीक है, क्योंकि शॉर्ट तो छोटा होता है, तो उसमें मैंने ये इस क्वेश्चन का आंसर बताया था, तो देख लेना, इसीलिए टिक लगा हुआ है। मैंने बता दी, सच्चाई बता दी तुम लोगों को, ठीक है। आगे, क्योंकि सच बोल सच बोलना मेरा काम है, भले बुरा लगे। आगे सत्तानवे बताइए, इनमें से किस पर्यटन सर्किट को भारत सरकार के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू की गई स्वदेशन दर्शन योजना में शामिल नहीं किया? देखो धीरे धीरे पढ़ा करो तो समझ में आता है कि क्या पूछ रहा है। याद रखना, कभी भी लंबा क्वेश्चन हो धीरे से पढ़ो, छोटा है एक लाइन का, जल्दी पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर। लेकिन अगर लंबा क्वेश्चन है तो बहुत ध्यान से समझना है कि क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसका क्या बताओगे, कौन सा पर्यटन सर्किट है, उसका नाम बताना है तुम्हें। तो इसका नाम बताओगे पर्वतीय सर्किट। क्या बोलोगे? पर्वतीय सर्किट। नवरोज त्योहार किस धार्मिक समुदाय से संबंधित है, बताइए क्या आंसर होगा इसका? तो इसका आंसर बताओगे नवरोज पारसियों का है, नवरोज पारसियों का होता है। आगे निन्यानवे नंबर बताइए क्या आंसर होगा इसका? प्रसिद्ध हाजी अली दरगाह इनमें से किस शहर में है? फिर से क्वेश्चन रिपीट कर लो क्योंकि ऑप्शन ऊपर है। प्रसिद्ध हाजी अली दरगाह, नाम याद कर लो, हाजी अली। देखो सारे के सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, देखो लिखे हुए हैं, डेट लिखी हुई है। तो ये पीवाईक्यू है, इनको रिपीट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होता है, ये बात याद रख लो। कहाँ से लाएंगे क्वेश्चन, तुम खुद सोचो, इतने ज़्यादा एग्जाम हो चुके हैं, नए नए क्वेश्चन कहाँ कहाँ से बना पाएंगे? ज़्यादा से ज़्यादा नए अगर बनाएंगे भी तो पाँच छः क्वेश्चन बना सकते हैं, पूरे के पूरे नए क्वेश्चन तो बना नहीं पाएंगे। मान लो चालीस क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ रहे हैं जिस प्रकार ntpc का एग्जाम होगा तो उसमें तीस मैथ के हैं, तीस रीजनिंग के हैं और चालीस तुम्हारा जीएस है, ठीक है। और जिसमें साइंस भी पूछी जाएगी और तुम्हारी हिस्ट्री भी पूछी जाएगी। साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा में पूछे जाते हैं, ठीक है। इतने ज़्यादा भी नहीं पूछे जाते कि तुम साइंस ही तैयार करके जाओ और सब कुछ करके आ जाओ, ऐसा नहीं है, ठीक है। ग्रुप डी में साइंस आती है, ntpc में भी साइंस आती है। ग्रुप डी में थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन होते हैं साइंस के, ठीक है, लगभग पच्चीस क्वेश्चन लगभग होते हैं उसमें, ठीक, पच्चीस या पंद्रह शायद होते हैं, देख लेना, मुझे कंफर्म नहीं है इस समय। और जो ये ntpc का होता है इसमें दस बारह क्वेश्चन आएंगे तुम्हारे, ठीक है। हाँ, साइंस के क्वेश्चन दस मिनिमम मान के चलो आते ही आते हैं, ठीक है। बाकी चालीस क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन बचे, तीस क्वेश्चन तुम्हारा हिस्ट्री, जो भी चीज़ें बची हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स वगैरह, पॉलिटी, जो भी समझो, इकोनॉमिक्स, कंप्यूटर, जितने भी सब्जेक्ट हैं सारे के सारे आ जाएंगे इसमें, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना। तो हाजी अली दरगाह जो है इनमें से किस शहर में है, और कोई ज़रूरी नहीं, मान लो ये तुम रेलवे का फॉर्म डाले हो उसमें अगर नहीं आया तो जो तुम बाद में हो सकता है एसएससी का तुम देने वाले हो या तुम किसी और का एग्जाम देने वाले हो तो वहाँ हो सकता है दिख जाए क्वेश्चन। तो क्वेश्चन तो करना ही करना है, आप जितने ज़्यादा पीवाईक्यू कर सकते हैं करिए। अरे हम कहते हैं दस हज़ार क्वेश्चन अगर तुम तैयार कर लो ना, हंड्रेड परसेंट जी एस तैयार है। दस हज़ार का मतलब समझ लो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो गए, क्लियर है। हाँ। और दस हज़ार का मतलब ये भी हो गया कि इस क्वेश्चन को जब तुम तैयार करोगे ना तो हो सकता है आगे जब तुम पीवाईक्यू करते रहो करते रहो तो यही क्वेश्चन तुम्हारे दोबारा आएगा, रिपीट होगा, ठीक है। मॉक टेस्ट जब दे रहे हो या जो भी कर रहे हो उसमें रिपीट जब होगा तो आंसर तुम बता सकते हो, अगर तुम याद कर लोगे इसको तो। और यहीं पे याद कर लो ज़्यादा सही है। और एक बात और, ये नहीं कि एक बार वीडियो देख के छोड़ दिया, एक बार देख लोगे गारंटी मेरी भूल जाओगे, क्योंकि सभी लोगों का दिमाग अच्छा नहीं होता है। कुछ लोगों को तो एक ही बार में याद रहता है, कुछ लोग कम से कम दो तीन बार देखें तब याद रहेगा, कुछ लोग इसको छः सात बार देखेंगे तब याद रहेगा। तो देखो सबकी कैपेसिटी अलग अलग है, तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। इसमें हम यही कहेंगे आप जितना रिपीट करेंगे रिपीट करते रहो और तुम गारंटी हमारी जीएस तैयार हो जाएगी, कुछ भी हो। और मेन चीज़ देखो वहाँ ऑप्शन होंगे, तो अगर तुमने कभी भी पढ़ा है तो ऑप्शन देख के याद आ जाता है कि ये ऑप्शन सही होगा, ठीक है। माइंड तुरंत बता देता है जब भी तुम क्वेश्चन पढ़ोगे, और अगर ऑप्शन देखोगे तो एकदम क्लिक आएगा कि ये ऑप्शन सही है इसका। और नहीं पढ़ा है तो तुम बस क्वेश्चन को देखोगे, क्वेश्चन तुम्हें देखेगा और कुछ नहीं, ठीक है। तो याद रखो हाजी अली दरगाह जो है वो कहाँ पड़ती है, तो मुंबई में पड़ती है। कहाँ पड़ती है? मुंबई में पड़ती है। क्लियर। अगला सौ नंबर क्वेश्चन बताइए क्या आंसर होगा। सौ नंबर का क्वेश्चन बताइए क्या होगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा राज्य प्रमुख युग्म राज्य प्रमुख भाषा युग्म सुमेलित नहीं है? तो बताना कि कौन सी भाषा मतलब सुमेलित नहीं है, ठीक है। बताइए क्या आंसर होगा।
तो तेलुगु कहाँ की? तो आंध्र प्रदेश की सही है। मैतेई मणिपुर की है, ये भी सही है। देखो याद कर लो इनको, ये रट्टा मार लो, ये जो सही सही है। मान लो तुमसे पूछा जाए तेलुगु कहाँ बोली जाती, तो आंध्र प्रदेश लिखा हो, टिक लगा देना, क्लियर। मैतेई कहाँ बोली जाती है? मणिपुर में बोली जाती है। खासी मेघालय, और <clears throat> खासी कहाँ? मेघालय में। और ये के यहाँ पे कन्नड़ जो दिया है ये गलत है। कन्नड़ यानी याद रखना, कन्नड़ कहाँ बोली जाती है? तो कर्नाटक में। कहाँ? कर्नाटक में, याद रहेगा, ठीक। तो इसका ऑप्शन हम क्या लगाएंगे? फोर्थ, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा गया है? सुमेलित नहीं है, यानी जो गलत है उस पर टिक करना है। अब ठीक क्लियर दिख रहा है, थोड़ा सा जूम कम कर देते हैं। अब ठीक, आगे 101 बताइए, 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से कौन सी भाषा भारत की 8.03% जनसंख्या द्वारा बोली जाने वाली प्रमुख भाषा है? क्या आंसर होगा 101 का? तो बंगाली लगाओगे। क्या लगाओगे? बंगाली। आगे 102 नंबर बताइए, भारत के निम्नलिखित प्रसिद्ध चर्चों में से कौन सा अपने स्थान के साथ सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है, देख के बताओ क्या आंसर होगा इसका। तो सेंट पॉल कैथेड्रल कोलकाता में बिल्कुल सही है। Saint John in the wild wilderness, क्या बोलेंगे? Saint John in the wilderness. ये सब इंग्लिश के नेम हैं जो कि तुम्हें हिंदी में लिखे हुए हैं, ठीक है, ये सब इंग्लिश का name. Saint John in the wilderness church, क्या बताओगे इसका आंसर? तो इसका जो ये जो लिखा हुआ है पौंडीचेरी, जो कि गलत है, पौंडीचेरी क्या है? गलत है। तो ये है कहाँ पे? तो याद कर लो, भूलना नहीं इसका, हिमाचल प्रदेश में। कहाँ है? हिमाचल प्रदेश, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में है। तो यही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे क्या पूछा गया कि सुमेलित नहीं है, यानी जो गलत है वही बताना है, ठीक है। और ये याद कर लो, सांता क्रूज बेसिलिका कहाँ? कोच्चि में पड़ता है। और बेस, बेसिलिका ऑफ बॉम जीसस कहाँ पड़ता है? तो गोवा में पड़ता है। ये चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। आगे अगर तुम्हें रिपीट करना है तो वीडियो को पॉज कर लो, दो तीन बार इसको पढ़ लो, तब आगे बढ़ो, क्लियर। तो तरीके हम तुमको बताते रहेंगे, टेंशन नहीं लेना है। कोई क्वेश्चन अगर थोड़ा थोड़ा अलग दिखा करे तो उसको रोक दिया करो, पॉज कर लो वीडियो को, तुरंत उसको कई बार रिपीट कर लो, देन यू कैन फॉरवर्ड, ठीक है, आगे बढ़ सकते हो। <clears throat> आगे बढ़िए, यहाँ पे क्या ये वाला, हाँ, मेघालय की गारो जनजाति के बीच सर्वाधिक लोकप्रिय महोत्सव कौन सा है? गारो जनजाति के बीच बताइए क्या आंसर होगा इसका।
वांगला महोत्सव। क्या बोलोगे? वांगला महोत्सव। आगे 104, भारतीय भाषा संस्थान इनमें से किस शहर में स्थित है? दो पहले खुद आंसर दो, जितने सही हो जाए हमें बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। पहले तुम्हें खुद चूज करना है कि कौन सा ऑप्शन है, और फिर मैं बताऊंगा उससे मैच करो, ठीक है। भारतीय भा-, भाषा संस्थान इनमें से किस शहर में स्थित है? मैसूर में। सिंधु दर्शन उत्सव भारत के किस भाग में मनाया जाता है? लद्दाख में। कहाँ मनाया जाता है? लद्दाख में मनाया जाता है। 106 नंबर देखो, Saint Thomas Cathedral Basilica church किस राज्य में स्थित है? बताइए क्या आंसर होगा? तमिलनाडु। सागा दावा उत्सव इनमें से किस भारतीय राज्य में मनाया जाता है? सागा दावा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है बताइए? तो अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। कहाँ मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में। ईसाई धर्म के उस पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है जिसके दो भाग हैं? पुराना नियम जो अनिवार्यता यूसु यीशु के समय काल का हिंदू ग्रंथ है, कौन सा? पुराना नियम। और दूस-, दूसरा क्या है? नया नियम, जिसमें यीशु मसीह और प्रारंभिक चर्च के बारे में लेख शामिल है। बताइए क्या ईसाई ग्रंथ का उस पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है? ये तो सबको पता होगा, बाइबल। क्या नाम है इसका? बाइबल, ठीक है। आगे 109 नंबर बताइए, जून 2022 तक इनमें से कौन सी भाषा भारत की शास्त्रीय भाषा नहीं है? बताइए क्या आंसर होगा? तो बंगाली। तो देखो शास्त्रीय भाषाएं जो है टोटल 6 हैं। कितनी है? 6। याद करो, भारत की शास्त्रीय भाषाएं कितनी ही कुल? तो 6 हैं। और 6 भाषाओं में से ये तीनों आती हैं, तमिल, ओड़िया और संस्कृत तीनों आती हैं, लेकिन बंगाली नहीं आती। अब देखो तीन तो आती हैं ये वाली, और तीन कौन सी हैं और वो याद कर लो। तो कौन कौन सी याद रखनी तुम्हें? तो एक तो तमिल तो लिखा हुआ है, देखो तमिल लिखा हुआ है, ये याद रखना है। उसके बाद संस्कृत देखो लिखा हुआ है और ओड़िया लिखा हुआ है, ये लाइन से बोलना है, तमिल संस्कृत ओड़िया एक साथ याद करना है, तमिल संस्कृत ओड़िया। और उसके बाद और क्या याद रखना है? तो कन्नड़ तेलुगु मलयालम, कन्नड़ तेलुगु मलयालम, एक साथ बोलो, कन्नड़ तेलुगु मलयालम, याद रहेगा, ठीक। उसके बाद आगे Missionaries of Charity Mother Teresa द्वारा, Missionaries of Charity Mother Teresa द्वारा कब स्थापित एक कैथोलिक धार्मिक धर्म संगति है? बताइए क्या आंसर होगा, कब स्थापित किया गया था?
1950 में। कब? 1950 में। आगे बताइए, 111 नंबर क्या आंसर होगा? निशा गांधी नृत्य उत्सव इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? तो इसका आंसर लगाओगे केरल। क्या लगाओगे? केरल। और जितने सही हो बताइएगा, और पसंद आ रहा है वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब तुरंत कर दीजिए, ठीक है, ताकि आए आने वाले जो नए नए वीडियो हैं उनके बारे में तुम्हें पता चलता रहे। 111 का तीसरा हो गया, ठीक, केरल हो गया इसका। और 112 बताइए, ईस्टर टोकरी इनमें से किस धर्म से संबंधित है? क्या आंसर होगा इसका? तो ईसाई धर्म से संबंधित है। किससे? ईसाई धर्म से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा परिवार की चार सबसे बड़ी भाषाओं का हिस्सा नहीं है? तो संस्कृत नहीं है, संस्कृत नहीं है। याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं, बिल्कुल याद रहना चाहिए, ठीक है। तो चार प्रमुख भाषाएं कौन कौन सी द्रविड़ भाषा हैं? तो तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़। याद करो, तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़। याद रहेगा, भूलोगे तो नहीं, मेरे ख्याल से नहीं भूलना चाहिए, ठीक है, रिपीट कर लो। तेलुगु, तमिल, मलयालम तो तीनों लिखा हुआ है, ठीक है, कन्नड़, तमिल और मलयालम तो लिखा हुआ है। अब तेलुगु तुमको याद रखना है अलग से, ठीक है, चार हो जाएंगे, क्लियर। आगे 114 नंबर, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहाँ स्थित है? दिल्ली में। कहाँ स्थित है? दिल्ली में। 115, 16, 17 तीनों के आंसर चूज कीजिए जल्दी जल्दी, बताइए क्या आंसर होगा? 115 का क्या आंसर होगा? निम्नलिखित में से कौन सा फसल उत्सव मुख्यतः दक्षिण भारत में मनाया जाता है? तो ओणम। क्या कहोगे? ओणम, ठीक है, याद रहेगा, बोलोगे तो नहीं। ओणम कहाँ का है? तो ये भी याद रखना, केरल का है, ठीक है, कहाँ का है? केरल का है। 116 नंबर बताइए, निम्नलिखित में से कौन 2021 में अपनी एनएफटी संग्रह जारी करने वाला पहला, भारत का पहला फिल्म स्टार बना है? कौन है भाई? तो उसका नाम याद कर लो, अमिताभ बच्चन है। कौन है? अमिताभ बच्चन है। Non fungible token, non fungible token NFT का फुल फॉर्म होता है। फुल फॉर्म भी याद कर लिया करो, ठीक है, फुल फॉर्म भी पूछी जाती है। 117 नंबर, फोर्ब्स के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषाओं में बंगाली भाषा का स्थान कौन सा है? बताइए क्या आंसर होगा? तो छठा है। कौन सा है? छठा है। आगे, भारत का प्रसिद्ध त्यौहार मकर संक्रांति किस माह में मनाया जाता है? तो सबको पता होगा, बताइए क्या आंसर होगा?
मार्च में मनाया जाता है। कब? मार्च में। निम्नलिखित में से किस अवसर पर प्रतिवर्ष तमिलनाडु में नाट्य जाल उत्सव, क्या है? नाट्य जाल उत्सव तमिलनाडु में किस अवसर पे मनाया जाता है? मनाया, देखो पहले देखो दो क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, एक तो ये तैयार हो जाएगा जो ये पढ़ रहे हो, ठीक है, एक ये तैयार हो जाएगा कि नाट्य जाल कहाँ मनाया जाता है, तो तमिलनाडु में। कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। इसीलिए कहते हैं क्वेश्चन में क्वेश्चन छिपे होते हैं, बस तुम्हें क्या है, इसीलिए क्वेश्चन भी तुम्हें पढ़ना अच्छे से ध्यान से, और उसके साथ साथ ऑप्शन जो दिए हैं उस जो सही है उसको भी पढ़ना है, ठीक है। तो क्या आंसर होगा, किस अवसर पे नाट्य जाल मनाया जाता है? तो इसका आंसर भी बताते हैं, ऑप्शन देखो, ऑप्शन देखो, बताओ, पहले तुम चूज कर लो फिर हम चूज करें। नाट्य जाल क्या लगाओगे? तो महाशिवरात्रि इसका आंसर होगा, ठीक है। जून 2022 तक भारत में कितने भाषा विश्वविद्यालय स्थित हैं? छः। कितने? छः। आगे, भारत का कौन सा सांस्कृतिक उत्सव शास्त्रीय नृत्य, लोक कला और सौम्य संगीत का 10 दिवसीय उत्सव है और प्रतिवर्ष फरवरी और मार्च के बीच शिल्प ग्राम में आयोजित किया जाता है? बताइए क्या आंसर होगा, बोलिए। तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ, बोलो, ताज महोत्सव। क्या होगा इसका? ताज महोत्सव, याद रहेगा। इसके बाद मुस्लिमों के उस पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है जो सर्वशक्तिमान और एवं सर्वदर्शी ईश्वर तथा उसकी रचनाओं के बीच के संबंध का वर्णन करता है? ये तो पता होगा, बताइए। तो इसका आंसर बताओगे कुरान, मुस्लिमों का ग्रंथ है, ठीक है। कौन सा महोत्सव नागालैंड की समृद्ध संस्कृति और पुनर्जीवित तथा संरक्षित करता है और यह राज्य की विलक्षण परंपराओं को प्रदर्शित करता है? क्या आंसर होगा इसका? तो इसका आंसर याद कर लो, हॉर्नबिल महोत्सव। कौन सा उत्सव है? हॉर्नबिल महोत्सव। किस भारतीय भाषा को सिंगापुर और श्रीलंका की आधिकारिक भाषा राजभाषा के रूप में मान्यता प्राप्त है? क्या आंसर होगा इसका? तो इसका आंसर है तमिल, ठीक है। आगे लास्ट क्वेश्चन 125 तक कराएंगे इसमें। सामुदायिक मस्जिद को में किसको किस दिन को की जाने वाली प्रार्थना जुम्मे की नमाज कहलाती है? ये तो पता होगा, बताइए क्या होगा? शुक्रवार। इस वीडियो में इतना ही। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए और बेल आइकन जो ऑल वाला ऑप्शन उस पर जरूर क्लिक कीजिए। धन्यवाद।